जय हिंद बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है और आशा करती हूँ कि आप सब लोग कुशल पूर्वक होंगे। बच्चों, आज की कक्षा में हम पत्र लेखन करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि पत्र क्या होते हैं। पत्र के द्वारा हम अपनी बात लिखकर दूसरों तक पहुंचाते हैं और इसी प्रकार दूसरे भी हमें लिखकर अपनी बातों को हमारे तक पहुंचाते हैं। संचार के बहुत से साधन होने पर भी आज पत्र संदेश देने का महत्वपूर्ण साधन है। आज हम टेलीफोन के द्वारा अपनी बातें दूसरों तक पहुँचा देते हैं और दूसरों की बातों को भी समझ लेते हैं। पर फिर भी बहुत सारे ऐसे काम हैं जहाँ पर पत्र उपयोगी होते हैं, वहाँ हमें पत्र लिखना ही पड़ता है। तो चलिए आगे देखते हैं। पत्र दो प्रकार के होते हैं। एक होता है औपचारिक पत्र और दूसरा होता है अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र ज़्यादातर हम विद्यालय के प्रधानाचार्य को, कक्षा के अध्यापक को, संपादक को या पुस्तक विक्रेता को लिखते हैं और ये थोड़े छोटे होते हैं, यानी इन्हें संक्षेप में लिखा जाता है। और जो अनौपचारिक पत्र होते हैं वह हम परिवार के सदस्यों को, अपने मित्रों को या प्रियजनों को लिखते हैं और ये थोड़े बड़े भी हो सकते हैं। तो आज की कक्षा में हम अनौपचारिक पत्र लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये अनौपचारिक पत्र है। सबसे पहले आप दिनांक लिखेंगे, उसके बाद विचार लिखेंगे और अनौपचारिक पत्र लिखेंगे। और इसमें जिसको भी आप पत्र लिख रहे हैं वो लाइन लिखेंगे, जैसे कि अपनी बुआ जी को अपने जन्मदिन पर बुलाने हेतु पत्र। तो ये पत्र आपको लिखना है। सबसे पहले यहाँ पर अपना पता लिखा जाता है, जैसे कि मैंने लिखा हुआ है तेलियरगंज, दो सौ इक्यावन तेलियरगंज, प्रयागराज, और यहाँ का पिन लिखा है। आप इसकी जगह अपना पता लिख सकते हैं। आप प्रयाग विहार में रहते हैं या पवन विहार में रहते हैं, जहाँ पर भी रहते हैं वहाँ का पता लिख सकते हैं। इसे लिखने के बाद आप आगे दिनांक लिखेंगे, जिस दिन आप ये पत्र लिख रहे हैं। दिनांक लिखने के बाद आपको लिखना है आदरणीय बुआ जी, यानी जिसको पत्र लिखा जाता है उसके बारे में लिखना है। आदरणीय बुआ जी नमस्ते, आशा करता हूँ कि आप सब कुशल होंगे।
बुआ जी, जैसा कि आपको पता है कि 20 जनवरी को मेरा जन्मदिन है और मैं चाहता हूँ कि आप भी इस अवसर पर हमारे साथ हों। आप ज़रूर आइएगा, मैं आपका इंतज़ार करूँगा। फूफा जी को मेरा प्रणाम कहिएगा। आपका भतीजा अमित। तो बच्चों, इस प्रकार से आपको पत्र लिखना है और आपको यही पैटर्न फॉलो करना है। जैसे मैंने लिखा है वैसे ही आपको लिखना है। अंदर आप अपनी लाइनें बदल सकते हैं, पंक्तियाँ बदल सकते हैं, पर जो पैटर्न है उसको इसी तरह ही लिखना है। तो आप इस तरह से पत्र लिखिए और फिर इसे याद करिए। तो मिलते हैं अगली कक्षा में। अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।